तो हम लोग आज derive expression for work done in adiabatic process करने वाले हैं, जो कि physics के thermodynamics का एक लौता derivation है जो इंपॉर्टेंट है और आ सकता है बोर्ड एग्जाम में। तो इसका हम प्रिपरेशन करने वाले हैं क्योंकि इस साल ये बोर्ड एग्जाम में नहीं आया था 2022 में, तो हो सकता है नेक्स्ट ईयर 2023 में आ जाए। अब इसमें क्या होता है कि system undergoes an adiabatic change when its temperature and internal energy. Temperature मतलब डेल्टा टी, इंटरनल एनर्जी मतलब डेल्टा यू। तो यहाँ पे वही दिया है, डेल्टा यू मतलब इंटरनल एनर्जी, एन मतलब नंबर ऑफ मोल्स, सीवी मतलब molar specific heat at constant volume. इसको हमने केटीजी में किया है, काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में, और डेल्टा टी मतलब temperature होता है। तो वर्क डन क्या होता है by thermodynamics, pressure into change in volume. और वॉल्यूम कहाँ से चेंज होता है, इनिशियल टू फाइनल। तो W equals to P D V, ये हमने बहुत बार पढ़ा है केमिस्ट्री में, अब physics में भी हमको ये thermodynamics में पढ़ना है। तो चेंज इन वॉल्यूम है इनिशियल टू फाइनल, तो हम लोग एडियाबैटिक चेंज में क्या होता है कि P V raise to gamma. अब ये गामा क्या होता है, गामा मतलब होता है एडियाबैटिक चेंज, गामा मतलब होता है आपका एडियाबैटिक चेंज। तो एडियाबैटिक जो चेंज है दैट इज कांस्टेंट होता है सी के, तो इसलिए हम पी को क्या लिख सकते हैं, सी अपॉन वी गामा। ये वी गामा नीचे आ जाएगा, तो इसलिए पी को हम क्या लिख सकते हैं, प्रेशर को सी अपॉन वी गामा, जहाँ पे सी मतलब कांस्टेंट होता है और वी गामा मतलब change in volume raise to adiabatic ratio. अब वर्क डन को हम फिर क्या लिखेंगे, इस इक्वेशन वन में P की जगह पे हम लिखेंगे C बाई वी गामा। याद रखो P की जगह पे हम लिख रहे हैं C बाई वी गामा, तो इसलिए P की जगह पे आ गया C और यहाँ पे नीचे आ गया वी गामा, और डी वी तो ऐसे ही रह गया। अब इसी चीज़ का आप इंटीग्रेशन कर सकते हो, जब ये वी गामा को आप ऊपर लोगे तो क्या हो जाएगा, v raise to minus gamma हो जाएगा, v raise to minus gamma हो जाएगा। तो v raise to minus gamma into d v, तो इसका आपको इंटीग्रेशन करना है। तो ये किसके फॉर्मेट के बराबर होता है, x raise to n into d x, और उसका इंटीग्रेशन क्या होता है अगर आपको नहीं पता होगा तो x raise to n plus one upon n plus one, ये इंटीग्रेशन का फॉर्मूला है x raise to n into d x का। तो इसलिए v raise to minus x हो, माइनस गामा हो गया। अब इसी का इंटीग्रेशन आप कैसे करोगे, फिर इसी फॉर्मेट में लिखो, v लिखा माइनस गामा लिखा प्लस वन अपॉन वापस माइनस गामा प्लस वन, ठीक है। याद रखो x raise to n d x है वो इस फॉर्म में हो गया, तो इसी फॉर्म में यहाँ पे आपका एन क्या है, माइनस गामा है, ठीक है, और वन को एज इट इज रखा हमने। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पे यहाँ लिख दी, ठीक है। तो यहाँ पे क्योंकि गामा नेगेटिव में है और वन पॉजिटिव में, तो इसलिए वन माइनस गामा मैंने इसको लिख दिया, जो हम लिख सकते हैं V initial to V final. अब हमारा वॉल्यूम कहाँ से चेंज हो रहा है, इनिशियल टू फाइनल चेंज हो रहा है, तो मैं एक बार क्या करूँगा, v की जगह पे हम लिखेंगे एक बार v फाइनल और एक बार v की जगह पे लिखेंगे v इनिशियल, तो फाइनल माइनस इनिशियल ऐसा होता है, इसलिए यहाँ पे हमने लिखा v one upon v final minus one upon v initial. देख लो ये c और ये वन माइनस गामा दोनों बाहर ले लिया, तो बचा क्या था, v माइनस गामा प्लस वन, तो इसलिए इसको अपनों ने ऐसे लिख दिया।
वी, एक बार हम लोग ने वी की जगह क्या लिखा, वी फाइनल, और एक बार इसी वी की जगह हमने क्या लिखा, वी इनिशियल, तो V final minus V initial, और वन माइनस गामा इसको लिख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्योंकि हमें पता है pressure initial volume initial raise to gamma is equals to pressure final volume final that is equals to C होता है, जो कि कांस्टेंट होता है, जो अभी हमने यहाँ पे इक्वेशन नंबर टू में देखा था। तो अभी हमें करना क्या है, अब हम जहाँ पे सी था इस सी की जगह पे हम क्या लिखेंगे, प्रेशर फाइनल वॉल्यूम फाइनल और प्रेशर इनिशियल वॉल्यूम इनिशियल। तो इसीलिए आप देख सकते हो यहाँ पे सी को अगर मैं अंदर मल्टीप्लाई कर दूँ दोनों जगह पे, तो इस अंदर वाले इस वाले वी फाइनल वाले के ऊपर क्या आएगा, V pressure final volume final, और यहाँ पे इनिशियल वाले के यहाँ क्या आएगा, pressure initial volume initial raise to gamma, ठीक है। और नीचे का तो एज इट इज हमने रख दिया है, ठीक है, नीचे का हमने एज इट इज रख दिया है। अब ये चीज़ स्टूडेंट ध्यान में रखो, क्योंकि वन माइनस गामा तो हो गया, और सी की जगह पे क्या लिखा हमने, pre pressure final volume final और प्रेशर इनिशियल वॉल्यूम इनिशियल। अब बस आपको ये जो V raise V raise V F raise to gamma minus one है ना, ये ऊपर अगर गया तो ये प्लस गामा क्या हो जाएगा, माइनस गामा हो जाएगा, माइनस वन क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। इसमें भी वही होगा, ये ऊपर एक गामा गया तो माइनस गामा हो जाएगा, ये माइनस वन ऊपर गया तो प्लस गामा। तो यही चीज़ ऊपर ले ली, और ऊपर तो प्रेशर फाइनल वॉल्यूम फाइनल था ही, तो वॉल्यूम फाइनल का रेशियो देख रहे हो आप, गामा था रेस टू और यहाँ पे माइनस गामा, तो माइनस गामा प्लस गामा क्या होगा, by indices gamma minus gamma plus one ऐसे ही होगा ना, तो minus gamma plus gamma cancel, तो बचेगा क्या प्लस वन ना, और plus one nothing but V final. वैसे ही यहाँ पे भी minus gamma plus gamma cancel, plus one बचेगा, तो प्लस वन किसके लिए ले लेंगे हम लोग, वॉल्यूम इनिशियल, तो वॉल्यूम इनिशियल, तो pressure final volume final minus pressure initial volume initial. P V equals to N R T होता है, हमें पता है आइडियल गैस इक्वेशन है, तो हम पी वी की जगह क्या लिख सकते हैं, आर टी लिख सकते हैं ना, इसलिए पी वी की जगह क्या लिख दिया, आर गैस कांस्टेंट है तो सेम ही रहेगा, तो उसको हमने बाहर निकाल लिया, बचेगा क्या, चेंज इन temperature ना, तो temperature क्या होगा, वी फाइनल की जगह टी एफ और वी इनिशियल की जगह टी इनिशियल, तो इसलिए N R T final minus T initial upon one minus gamma. याद रखो यहाँ पे टी, टी क्या है, चेंज इन टेम्परेचर्स है, फाइनल माइनस इनिशियल, गामा मतलब एडियाबैटिक रेशियो है, आर मतलब गैस कांस्टेंट है, एन मतलब नंबर ऑफ मॉलिक्यूल और डब्ल्यू मतलब वर्क डन। यही हमें चाहिए था, work done in adiabatic ratio. I hope आपको ये derivation समझ में आया होगा। ये एग्जाम में अगर आया तो ये तीन से चार मार्क के लिए बोर्ड एग्जाम में आ सकता है। तो thermodynamics में अगर किसी को derivation करना है तो ये वाला derivation आपको करके जाना चाहिए, that is very very important. I hope आपको ये समझ में आया होगा। Thank you.